देश से एक्सपोर्ट में आई कमी और इंपोर्ट में हुई बढ़ोतरी की वजह से व्यापार घाटा लगातार बढ़ता जा रहा है। अगस्त के दौरान देश से वस्तु निर्यात में कोई ग्रोथ देखने को नहीं मिली, जबकि आयात सैंतीस फीसद बढ़ गया है। अगस्त के दौरान कुल 33 अरब डॉलर की वस्तुओं का निर्यात हुआ है, वहीं आयात लगभग बासठ अरब डॉलर का दर्ज किया गया। इस लिहाज से व्यापार घाटा 29 अरब डॉलर के करीब रहा। बढ़ते व्यापार घाटे की वजह से भारतीय करेंसी रुपए पर दबाव बढ़ सकता है। साथ में आयात में हो रही बढ़ोतरी से विदेशी मुद्रा भंडार घटने की आशंका है। सर, निर्यात में लगातार कमी क्यों आ रही है? पहले, पहला सवाल यही, रुपया कमज़ोर होता है, आमतौर पर माना जाता है निर्यात के लिए ये बेहतर है, लेकिन रुपया कमज़ोर भी हो रहा है और निर्यात भी घट रहे हैं।
निर्यात के आंकड़ों को हम करीब से देखें तो दो चीज़ें में दिख रही हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जो मांग कम होने की संभावनाएं बनती दिखाई दे रही हैं और हमें दिख रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मंदी की तैयारियां शुरू हो गई हैं। यूरोप पर हम आगे चर्चा करेंगे, अमेरिका में हम आगे चर्चा करेंगे। भारत के रुपए में कमजोरी के बाद भी चूंकि भारत के आयात के निर्यात में एक बड़ा हिस्सा आयातित सामानों का है और उनकी लागत लगातार बढ़ रही है, रुपया कमज़ोर होने से नहीं तो निर्यात पर बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिल रहा है। हालांकि सरकार का का ये कहना था ये आंकड़े जारी करते हुए कि भारत इस साल 450 अरब डॉलर के निर्यात का लक्ष्य हासिल कर लेगा, लेकिन मंथ ऑन मंथ बेसिस पर निर्यात बिल्कुल फ्लैट है। और अगर निर्यात के आंकड़ों के भीतर जाएं तो पेट्रोलियम उत्पादों को छोड़कर जिनके जिन, जिनके निर्यात पर सरकार ने विंडफॉल टैक्स लगाया उसमें भी हमें गिरावट दिखाई दे रही है टैक्स के कारण। ओवरऑल भारत के निर्यात की परिस्थिति अब धीमे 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 बराबर हो रही है, बहुत तेज़ी से उसमें बढ़ोतरी नहीं दिख रही है। और यही वजह है कि व्यापार घाटे में हमें हमें एक बड़े स्तर की बढ़ोतरी इस साल शायद भारत के व्यापार घाटे में रिकॉर्ड बढ़ोतरी दिखाई देगी।
सर, आयात की बात करें, ये तो निर्यात की बात हुई, आयात किन चीज़ों का बढ़ता दिख रहा है?
आयात में सरकार की कोशिशें बहुत कामयाब नहीं दिखी शुभम। जैसे हमने देखा कि गोल्ड के ऊपर सरकार ने ट्रेड डेफिसिट कम करने के लिए इंपोर्ट ड्यूटी लगाई, लेकिन आयात कम नहीं हुआ। मूल्य के आधार पर रुपए की कमजोरी की वजह से कच्चे तेल के आयात में भी बढ़ोतरी हुई है। तो भारत के जो तीन चार प्रमुख आयात हैं, कच्चा तेल, इलेक्ट्रॉनिक, सोना, उनमें हमें हमें लगातार निरंतर बढ़ोतरी दिखाई दे रही है। जो आंकड़े हमें आयात के तौर पर मिल रहे हैं और जो व्यापार घाटे का आंकड़ा अट्ठाईस बिलियन के आसपास का लगभग हमें दिखाई दे रहा, करीब अट्ठाईस अड़सठ बिलियन का आंकड़ा, यह आंकड़ा शुभम इस साल के अंत तक 180 से 190 बिलियन डॉलर पर जा सकता है और भारत का ये व्यापार घाटा रिकॉर्ड व्यापार घाटा होगा। फिलहाल जब निर्यात बढ़ने की गुंजाइश कम है, भारत में भी आर्थिक उत्पादन में गिरावट है, अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भी मंदी है और डॉलर की मजबूती लंबे समय तक बने रहने की संभावना है, जिस पर काफ़ी उथल-पुथल है पूरी दुनिया में डॉलर की मजबूती को लेकर। ऐसी स्थिति में भारत में का आयात महंगा होता जाएगा कम से कम इस साल भर। और इसलिए कल सरकार की तरफ से इस बात का संकेत दिया गया कि न केवल व्यापार घाटा 180-190 अरब डॉलर के आसपास रहेगा, बल्कि अब आप हमें यह तय मान लेना चाहिए कि भारत का करंट अकाउंट डेफिसिट यानी चालू खाते का घाटा जीडीपी के तीन फीसदी के आसपास तो रहेगा ही, उसे उससे नीचे लाना संभव नहीं है। चालू खाते का घाटा हमें भारत में विदेशी मुद्रा की आवक और कमजोरी का अंतर बताता है और यहीं से रुपए पर दबाव के एक नए नए दौर की शुरुआत होती है। व्यापार घाटा ऊंचा, चालू खाते का घाटा ऊंचा, विदेशी मुद्रा भंडार में निरंतर साप्ताहिक आधार पर गिरावट। अब रुपए में आपको जो भी इस समय मजबूती या थोड़ी बहुत बढ़ोतरी या या रुपए का डॉलर के तूफान के सामने टिकना दिख रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ विदेशी मुद्रा भंडार में रिजर्व बैंक की तरफ से दखल के तौर पर दिख रहा है, क्योंकि लगातार आयात महंगा होने के कारण डॉलर की डिमांड भारतीय बाजार में बढ़ रही है, डॉलर की आपूर्ति नहीं।